Hello guys, welcome to my YouTube channel Amazing Arun. तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं Marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स की एक और नई मूवी के बारे में जिसका नाम है morbius, जो कि रिलीज हो चुकी है। लेकिन गाइस उस मूवी को देखने से पहले आपको ये वीडियो देखना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि गाइस आज हम इस वीडियो के अंदर morbius के ओरिजिन और उसकी प्लॉट स्टोरी के बारे में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस बात करें इस मूवी के मेन कैरेक्टर morbius की, तो उसका असली नाम है डॉक्टर माइकल morbius, जिसने पी एच डी और एम डी की हुई है। तो बस बात करें morbius के ओरिजिन के बारे में, तो वो ग्रीस में पैदा हुआ था और उसे उसकी मां ने अकेले पाला है। morbius बचपन से ही बहुत ही बदसूरत दिखता था, इसीलिए वो किसी को भी पसंद नहीं आता था। लेकिन गाइस उसके अलावा वो एक बहुत ही इंटेलिजेंट बंदा है और उसने अपना सारा समय पढ़ाई में बिताया है और समय के साथ साथ उसने एक नोबेल प्राइज भी जीता है, जो कि उसे ह्यूमन एंड एनिमल बायोलॉजी के फील्ड में मिला है, क्योंकि उसके पास एक मेडिकल डिग्री है जिसका नाम है हेमेटोलॉजी। और वो अपने स्यूडो वैम्पिरिक कंडीशन के चलते अपनी होम कंट्री से न्यूयॉर्क आ जाता है ताकि वो उसका इलाज ढूंढ सके। तो गाइस स्यूडो वैम्पिरिक एक ऐसी बीमारी का नाम है जिसमें किसी इंसान को ऐसा लगता है कि उसका शरीर वैम्पायर जैसा है, यानी कि उसे एक नकली वैम्पायर होने का एहसास होता है, लेकिन ऐसा सच में नहीं होता है। morbius को एक अजीब बीमारी होती है जो कि उसकी ब्लड डिजीज होती है, वो उसे धीरे धीरे मार रही होती है, जिसके बाद वो अपना इलाज बनाने की खुद ही कोशिश करता है और वो वहां पर वैम्पायर बैट का डी एन ए और इलेक्ट्रोशॉक थेरेपी को एक जगह मिक्स कर देता है, जिसके बाद उसके शरीर के अंदर एक एक्सीडेंटली चेंज होता है। और गाइस उस एक्सीडेंट के बाद उसके शरीर के अंदर सुपर नेचुरल वैम्पायर्स की पावर आ गई थी और अब वो सच में वैम्पायर बन गया था। और अब जब morbius के पास असली वैम्पायर की पावर आ चुकी थी तो अब वो ब्लड के ऊपर जिंदा रहता था, यानी कि उसे जिंदा रहने के लिए ब्लड पीने की जरूरत पड़ती थी। और गाइस उस एक्सपेरिमेंट के बाद उसके शरीर में बहुत सारे चेंज हो गए, जैसे कि उसे सुपर स्पीड की पावर मिली, उसे एक्सेलरेटेड हीलिंग की पावर मिली और वो पहले से बदसूरत तो था ही, जिसके बाद वो और भी भयानक हो गया। उसके ऊपर के दोनों दांत बड़े हो गए और नुकीले हो गए, जिसके बाद उसकी नाक भी चपटी हो गई और वो चमगादड़ जैसी दिखने लगी और उसकी स्किन पूरी सफेद हो गई। और साथ ही साथ उसे एक और एबिलिटी मिल गई जो कि दूसरों को लिविंग वैम्पायर में बदलने की थी, जैसा वो खुद था, और वो उनका खून पीकर उन्हें इन्फेक्ट कर देता था और उन सबको भी वो डिजीज हो जाती थी जो कि उसे थी, जिसका नाम था स्यूडो वैम्पायर। जिन लोगों को morbius काट लेता था वो लोग इन्फेक्ट हो जाते थे, लेकिन वो मरते नहीं थे क्योंकि morbius अपने खून से उस बीमारी का एंटीडोट morbius और उसके मंगेतर मार्टिन दोनों मिलकर बना देते थे, लेकिन वो एंटीडोट कभी भी morbius पे काम नहीं करता था। जिसके बाद गाइस morbius बारबरा क्लार्क का सामना करता है और उसे नीलराग नाम के एक राक्षस से बचाता है, लेकिन उसके बाद morbius उसे मार डालता है और अपनी भूख को शांत करने के लिए वो उसका खून पी लेता है। गाइस फिर उसके बाद morbius ने अमेंडा सेंट को एक सैटनिक कल्ट से बचाया था जो कि डेवन फायर के नाम से जाना जाता था। और साथ ही साथ गाइस morbius ने ऐसे बहुत सारे सुपर हीरोज के साथ और विलन्स के साथ फाइट की है, जैसे कि उसने स्पाइडरमैन के साथ भी फाइट की है। उसने Human Torch, X-Men, Demon, Caretakers of Arctus Fourth, Blade the Vampire Slayer के साथ भी लड़ाई की है और वरवोल्फ के साथ भी लड़ाई की है।
और उसने एक एक्स्ट्रा डायमेंशनल डेमन के साथ भी लड़ाई की है जिसका नाम हेलिस है। लेकिन गाइस morbius मार्टिन को भी अपने जैसा बना लेता है, यानी कि उसे वो सूडो वैम्पायर बना देता है, क्योंकि वो उसका खून भी पी लेता है और उसे काट लेता है, जिसके बाद वो उसे एंटीडोट देता है। और गाइस उसके बाद हम देखते हैं कि morbius फिर से स्पाइडरमैन के ऊपर अटैक कर देता है, क्योंकि उसे उसका रेडियो एक्टिव खून पीना था ताकि उसकी शक्तियां उसके अंदर आ जाएं। लेकिन वो उससे फाइट के दौरान एक लाइटनिंग बोल्ट से टकरा जाता है, जिसके बाद वो वापस से सिंपल ह्यूमन बन जाता है और उसकी सूडो वैम्पायर वाली शक्तियां खत्म हो जाती हैं। लेकिन उसके खून पीने की प्यास अभी भी नहीं बुझती है, जिसके बाद उस पर वो सारे चार्ज लगाए जाते हैं जो क्राइम उसने किए थे। लेकिन उसे फिर अपनी रिसर्च को कंटिन्यू करने के लिए एक फुली इक्विप्ड लेबोरेटरी दे दी जाती है, जो कि उसे जेनिफर वोल्टर्स के थ्रू दिखाई जाती है, जिसकी दूसरी पहचान है she Hulk. इसके बाद हम देखते हैं कि morbius she Hulk की मदद करता है और वो उसके इरेक्टिक ट्रांसफॉर्मेशन को स्टेबलाइज कर देता है, जो कि उसे बार बार she Hulk बना देता था, और वो उसी सीरम से उसे ठीक कर देता है जो उसने खुद की मदद करने के लिए बनाया होता है, यानी कि खुद को ठीक करने के लिए बनाया होता है। जिसके बाद she Hulk के पास ये पावर आ जाती है कि वो अपनी मर्जी से खुद के रूप को बदल सके। और गाइस जिसके बाद जेनिफर morbius की मदद करती है और वो उसे कोर्ट में बचा लेती है और उस पर जो भी केस लगे होते हैं वो उन सब की सजा को कम करवा देती है। और गाइस ठीक होने के बाद वापस से morbius को अपनी शक्तियां मिल जाती हैं, जिसके बाद वो पहली बार डॉक्टर स्ट्रेंज से मिलता है। जिसके बाद उसने डॉक्टर स्ट्रेंज और ब्रदर वुड के साथ मैरी लव से लड़ाई की, जिसके बाद morbius ने बाद में न्यूयॉर्क के सीवर में स्पाइडरमैन से लड़ाई की थी। और गाइस उसके बाद हम देखते हैं कि घोस्ट राइडर वो उसे मिडनाइट सन्स में शामिल करने के लिए सर्च कर रहे होते हैं और फिर वो Lilith the mother of all demons को रोकते हैं, जिसके बाद वो उसके बच्चे लेनिन को दुनिया पर कब्जा करने से रोक लेते हैं। उसके बाद जब वो morbius को ढूंढ लेते हैं, सूडो वैम्पायर्स को लगा था कि वो उसे मार देंगे, लेकिन वो ऐसा नहीं करते हैं। जिसके बाद डॉक्टर लैंगफोर्ड, जो कि माना जाता था कि वो morbius के घावों को ठीक कर रहे हैं, लेकिन वो उसे मारने की कोशिश कर रहे होते हैं, क्योंकि वो डॉक्टर पाइन के लिए काम कर रहा होता है और वो morbius के लिए एक सीरम बना रहे होते हैं जो कि morbius के लिए बहुत ही घातक होता है। और साथ ही साथ लिलिथ के बच्चों में से एक बच्चा जिसका नाम फैंग होता है, वो भी उस सीरम में डेमन ब्लड को जोड़कर morbius को मारने की कोशिश कर रहा होता है। लेकिन जब डॉक्टर लैंगफोर्ड उसके शरीर में उस सीरम को डाल देते हैं तो morbius को कुछ भी नहीं होता है और उसकी जान नहीं जाती है। और morbius की मंगेतर मार्टिन को पता चल जाता है, जिसके बाद वो लैंगफोर्ड को गोली मार देती है। जिसके बाद घोस्ट राइडर और जॉनी ब्लेज morbius के पुराने कामों के बारे में पता चल जाता है कि उसने बहुत सारे इनोसेंट लोगों को मारा है, जिसके बाद वो उसे वार्निंग दे देते हैं कि वो सिर्फ क्रिमिनल्स का खून पिएगा और उन्हें मारेगा, ना कि वो इनोसेंट लोगों को मारेगा। जिसके बाद morbius भी अब मिडनाइट सन्स का हिस्सा बन जाता है। और गाइज इसके अलावा morbius ने बहुत लोगों से लड़ाई की है और स्पाइडरमैन के साथ ही उसका ज्यादा लिंक देखने को मिला है। वहीं गाइज बात करें इसके टीम अपीयरेंस की, कि इसने किस किस टीम के साथ काम किया है, तो गाइज इसने Midnight Suns, Armor, Legion of Monster, Shield और एजेंट्स ऑफ वकांडा के साथ काम किया है। वहीं बात करें इसकी एबिलिटीज और इसकी पावर्स की, तो इसके पास जीनियस लेवल की इंटेलिजेंस है। वहीं ये एक बायोलॉजिस्ट और एक बायोकेमिस्ट भी है जो कि पूरी तरह से ट्रेंड है और इसके पास सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ है, स्पीड, सेंसेस और ड्यूरेबिलिटी है। वहीं इसके पास वैम्पायर जैसी उड़ने की शक्ति भी है, ये किसी को भी हिप्नोटाइज कर सकता है और इसके पास एक्सीलरेटेड हीलिंग फैक्टर भी है जिससे इसकी सारी चोटें जल्दी भर जाती हैं। और गाइस साथ ही साथ बात करें इसके फर्स्ट अपीयरेंस की, तो ये morbius हमें पहली बार the amazing Spiderman comics के अंदर देखने के लिए मिला था। और गाइस अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक करें।